नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर। बात करते हैं gargi puraskar और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार 2022-23 की। बालिका शिक्षा फाउंडेशन राजस्थान जयपुर द्वारा आदेश जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत gargi puraskar और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार वर्ष 2022-23 के लिए ऑनलाइन आवेदन शाला दर्पण के माध्यम से यानी शाला दर्पण पोर्टल पर आमंत्रित किए गए हैं, जिसकी अंतिम दिनांक 31 दिसंबर 2022 तक है। तो आप 31 दिसंबर 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। इसके संबंध में बालिका शिक्षा फाउंडेशन द्वारा जयपुर के द्वारा आदेश जारी किया गया है, जिसमें जिसके अंतर्गत इस कार्यालय द्वारा निम्नांकित पुरस्कारों के लिए नीचे जो पॉइंट दिए उसके अंतर्गत शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन है वो 23 नवंबर 2022 से प्रारंभ कर दिया गया है। तो इसके अंतर्गत कौन-कौन आवेदन कर सकता है, नंबर एक पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित कक्षा 10 की प्रवेशिका परीक्षा स्वामी विवेकानंद मॉडल स्कूल या कक्षा 10 व्यावसायिक शिक्षा परीक्षा 2022 में यानी सत्रह इक्कीस बाईस में जो अध्ययनरत थे छात्र छात्राएँ, जिसके 75% और या इससे अधिक अंक है, जिसमें से तिरसठ हज़ार तिरसठ बालिकाएँ हैं ऐसी जो वर्तमान सत्र 2022-23 में कक्षा इलेवेंथ में अध्ययनरत है, तो वो यदि विद्यालय में नियमित रूप से अध्ययनरत है तो gargi puraskar के लिए वो आवेदन कर सकती है, जो और उसके लिए प्रथम किस्त है वो 3000 रुपये हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। नंबर दो, कक्षा 10 में या प्रवेशिका परीक्षा में या स्वामी विवेकानंद मॉडल स्कूल या निजी स्कूल किसी भी से सत्र 20-21 यानी परीक्षा 2021 में शामिल हुई थी और 90% अंक हासिल किए यदि छात्रा ने, तो वो इस अपनी द्वितीय किस्त के लिए आवेदन कर सकती है। इसके अंतर्गत लगभग अस्सी हज़ार पाँच सौ छियासठ बालिकाओं को सत्र 22-23 में वो है अभी वर्तमान में ट्वेल्थ में अध्ययनरत है नियमित रूप से, तो उनके लिए सेकंड किस्त 3000 रुपये हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। साथ ही माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित क्लास ट्वेल्थ या वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षा स्वामी विवेकानंद मॉडल स्कूल या निजी स्कूल से किसी से 75% या इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाली 1,08,292 छात्राओं को बालिका प्रोत्साहन के तहत 5000 रुपये से लाभान्वित करने के लिए ऑनलाइन आवेदन भी आमंत्रित किए गए हैं। यदि वो आगे कॉलेज शिक्षा में नियमित रूप से अध्ययनरत है तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इस प्रकार इन तीनों कैटेगरी के लिए इस आदेश के तहत ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया, जिसकी अंतिम तिथि 31 दिसंबर 2022 निर्धारित की गई है।
तो निर्धारित तिथि के तहत ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसमें राजकीय और निजी विद्यालय में अध्ययनरत छात्राओं को ऑनलाइन आवेदन भरवाया जाना सुनिश्चित करना है ताकि उनको इस योजना से लाभान्वित हो सके। ऑफलाइन आवेदन किसी तरह का स्वीकार नहीं किया जाएगा। साथ ही छात्रा का जन आधार कार्ड में नाम होना ज़रूरी है। जन आधार कार्ड नंबर और जन आधार मेंबर आईडी के बिना ये आवेदन नहीं भरा जाएगा। ये आवेदन शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से भरा जाएगा। साथ ही जन आधार में उसकी बैंक डिटेल का होना भी ज़रूरी है, इसलिए बैंक खाता जन आधार से लिंक होना अनिवार्य है। तो इस प्रकार आप इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो जानकारी शेयर ज़रूर कीजिए। जय हिंद।